को वोव लेने वाले रंग बिरंगे पंखों के लिए जाना जाता है लेकिन ये खुबसूरत पक्षी शिकार भी करता है ये बात आपको हैरां कर सकती है कि वो सांप जैसे जहीले और खतरनाक रेक्टाइल को मार दावता है ब्लैक कोब्रा अगर इंसां के करीब से गुजर जाए तो इंसां के होश फाकता हो जाएंगे लेकिन मोर खतरनाक काले कोब्रा के करीब आने से चरता नहीं बल्कि शिकार करने के इरादे से पैनी नज़र रखता है इस तस्वीर में देखिए, जब दो मोर एक खतनाख कोब्रा सांप को अपना शिकार बना रही हैं, मोर कोब्रा से बिलकुर अच्छ नहीं आ, मोर ने अपनी चोंच से हमला करके सांप को पहले ही अधमरा कर दिया है. सांप के भीतर अब इतनी ही ताकत नहीं, कि वो मोर के हमले से बच कर भाग सके लेहाजा सांप वहां बेसुत पड़ा है और दोनों मोर अपनी चोट से सांप पर चोट कर रहे हैं दो मोरों के लगतार हमले से लहलुहान सांप पलटवार तो नहीं कर पाता लेहाजा कुछी पलों में वो बेदम हो जाता है उसकी मौत हो जाती है ऐसा माला जाता है कि मोर सापों का दुश्मर होता है मोर के सामने अगर साप आ जाए तो साप का बच्पाना ना मुंकिन है ऐसे कई इससे उन इलाकों में मश़गूर ने जहां मोर काफी तालात में पाई जाती है मोर और सांपों की ऐसी गई जंग के जश्मदीद लोग अपने ही अंदास में मोर के लाखू अंदास को बया करते ही लेकिन आखिर इस दुश्मनी की बज़त क्या है कहना मुश्किल है हालकि परियावरन में संतुलन के लिखाद से मोरों का ये अटैप काफी एहम हो जाता है इसके इर्दगिर्द रहने से सांपों का खत्रा कम हो जाता है